indian cricket इतिहास का सबसे काला दिन, आइए देखते हैं। एक मैच में फेमस हुए सिराज के सर चढ़ी कामयाबी, मुझे दी धमकी, मैं निकालूंगा इसकी गुंडागिर्दी। सिराज ने कुलदीप की गर्दन पकड़ दी धमकी, भड़की बी सी सी आई ने दिया करारा जवाब। टीम इंडिया में ये कैसी गुंडागिर्दी, शास्त्री के पीछे लड़ाई, सिराज ने कुलदीप की पकड़ी गर्दन। Shame on Indian cricket team, Shastri के सामने कुलदीप की पिटाई।
भाई साहब यही सब पढ़ के मैं वीडियो देखने गया कि एक्चुअली में सीन क्या है, पर वहां तो प्यार मोहब्बत चल रही थी और इनका बस चले तो लिख दे।
आग बबूला सिराज ने कुलदीप को ड्रेसिंग रूम में मौत के घाट उतारा।
और मुझे इनके क्लिकबेट से प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम ये कि ये हमसे पहले क्लिकबेट करते रहे। यहाँ मैं स्क्रिप्ट सोच के रख रहा हूँ और ये लोग कुलदीप यादव को पीट पीट के बना दिया राजपाल यादव। अब रूट ने दो दिन तक खेल खेल के अपने प्लेयर्स को इतना पका दिया है कि शर्मा जी भी मजे में आ गए और अपने बॉलिंग एक्शन की जगह भज्जी पाजी के बॉलिंग एक्शन में बॉलिंग करने लगे। वो तो रूट थोड़ी देर और टिका होता ना तो रोहित शर्मा का मुरलीधरन और डिंडा बाहर आ जाता। वो गली cricket में नहीं करते हम लोग, कोई ज्यादा देर तक आउट नहीं होता तो एक्शन चेंज कर करके छू छू ये आउट, ये मुरलीधरन आया, मुरलीधरन आया, ये विकेट गया, तो वो भाई डिस्ट्रैक्ट होके विकेट अपना दे देता। पर यहाँ पे शर्मा जी भूल गए कि वो गली cricket नहीं इंटरनेशनल cricket है और ये बुरा नहीं जो रूट था।
रूट की शक्ल देख देख के यार पक गए थे, मतलब इतने दिन तो हमने अपनी बीवियों की शक्ल नहीं देखी इतनी देर तक जितनी रूट की देख ली थी। <laughs> और इस बार पुज्जी भाग बहनचोद बोलने की जगह मन कर रहा था रूट भाग बहनचोद, पर वही मीम बनने लगते तो फिर मैं वड़ा पाव खाने चले गया। बहुत दूर तक जाना पड़ा उसके लिए भी, पर <laughs> काफ़ी मज़ा आया खाने में। <laughs>
शर्मा जी भी हमारे अलग ही इंसान है यार। दो ओवर्स तो जोफ्रा आर्चर को लाड़ प्यार में निकलवा दिए मैडन, पर तीसरा ओवर आते ही शाहरुख खान की आत्मा आ गई।
बहुत हो गया, इतना गुस्सा चढ़ा दिया तुम लोगों ने मुझे आज।
गुस्सा भी तो शाहरुख भाई का था, ठंडा भी जल्दी हो गया। रोहित भाई भज्जी पा जैसी बॉलिंग एक्शन तो चल जाएगी, पर बैटिंग तो उनकी जैसी मत करो। ये ऋषभ पंत को कोई बताया नहीं क्या भाई अभी कि I P L start होने में टाइम है, अलग ही टी ट्वेंटी वाले फील ले रहा है भाई। अबे एक सौ तीन के स्ट्राइक रेट से कौन खेलता है टेस्ट मैच में?
मैं खेलता हूँ भाई।
अरे प्रभु प्रभु। और जैसे गोलमाल मूवी में अजय देवगन का उंगली देख के हाल होता है, वैसे हमारे पंत भाई का गंजे देख के होता है।
बोलना उंगली हटा। Get out. अरे बोलना उंगली नहीं दिखा।
इसको बोल गंजी ना दिखाए।
क्या धोया है भाई। नाथन लियोन और लीच तो कल से विग पहन के आने लगेंगे, ऐसा ही चलता रहा तो। यहाँ तक कि पंत भाई हमारी टीम के लिए मोटिवेशनल स्पीकर बन चुके हैं। इन शॉर्ट बोले तो Sandeep Maheshwari of Indian team. Come on Ash, come on Ash बोलते बोलते अश्विन भाई की गाड़ी तो ट्रक पे लाई दी, और सुंदर को नाम है सुंदर, जाना है डी सी। भाई अपना पचासी not out मार दिया। अन्नू मलिक वाला काम किया है ऋषभ पंत ने। तू डी सी आएगा आग लगा देगा, आग लगा देगा, आग लगा देगा। वॉशिंगटन सुंदर के पापा ने बोला कि भाई मैं खुश नहीं हूं इनिंग से, उसकी सेंचुरी होनी चाहिए थी और फिफ्टी से मैं खुश नहीं हूं। ईशांत शर्मा, नदीम और बुमराह भाई थोड़े दिन मतलब आराम से, मतलब सुंदर भाई के घर नहीं जाओगे तो ज्यादा बेटर रहेगा, it's dangerous.
इंग्लैंड की सेकंड इनिंग्स देख के ऐसा लग रहा है कि इनका जादू चले गया और इनको धूप वूप नहीं मिली भाई सेकंड इनिंग्स में। मतलब जो रूट ने जितने फर्स्ट इनिंग्स में रन बनाए थे उतनी टीम मिला के भी नहीं बना पाई सेकंड इनिंग्स में।
लो, ये तो मूतने लगा साला।
इंग्लैंड की इनिंग्स इतनी जल्दी खत्म हुई, इस बात का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि हमारे सुंदर भाई को एक ओवर करने मिला और हमारे main bowler the Harbhajan Singh को आने की जरूरत ही नहीं पड़ी। और ये आई सी सी का अकाउंट किसी मीम पेज ने हैक कर लिया क्या यार? पाकिस्तान बेचारा उधर अच्छा भला साउथ अफ्रीका को हरा रहा है, फिर भी उसके मीम डाल रहे हैं। Your profile picture versus the full picture. H B W review, literally भाई हमने सारे रिव्यू ऐसे वेस्ट किए हैं, सारे रिव्यू खाली कर देंगे, सारे रिव्यू खाली कर देंगे। बैट पर लगे, सर पर लगे, हमने एल बी डब्ल्यू रिव्यू लेना है। Rishabh Pant against bald spinners. अपना हर पल ऐसे जियो जैसे कि आखिरी हो। इसमें इनके पीछे अपन भी बैठ जाता है क्योंकि अपना भी तो इंस्टा का बायो यही है। कैसे प्लग मारा नहीं। Nothing Indian fans just checking number of no balls bowled. ये नदीम भाई तो अपने भाई फर्स्ट ओवर से चालू हो जाते हैं जादू दिखाना। तो बस यार आज की वीडियो के लिए इतना। अपना मेन वीडियो जो है वो कल आने वाला है, तो घंटा दबा देना चैनल का, और कोई मीम शीम हो तो यार इंस्टाग्राम पे स्टोरी डाल के मेंशन कर देना। तो जैसे कि तुमको पता है India versus England test series चल रही है, तुम भी खेल सकते हो वन एक्स बेट के साथ। ये ना केवल जल्दी पे आउट देते हैं बल्कि यहाँ पे स्पोर्ट्स के साथ ई स्पोर्ट्स भी अवेलेबल है, तो चेक कर लेना भाई। मिलते हैं कल फिर तगड़े वीडियो के साथ, तब तक के लिए तबाही मचाते रहो, सपने पूरे करते रहो, इस भाई को मत भूल जाना यार।
चौदह फरवरी आप सब लोग वैलेंटाइन डे मनाते हैं जाके अपने फ्रेंड्स के साथ, लेकिन अगर यही आप वैलेंटाइन डे अपने माता पिता के साथ मनाएंगे तो काफ़ी अच्छा उनको लगेगा, क्योंकि मेरे ख्याल से एक माता पिता एक ऐसे दो इंसान होते हैं कि आप कितना भी ख़राब करें, कितना भी अच्छा करें, वो आपको हमेशा उसी प्रेम और उसी प्रभाव से मिलेंगे जैसे उन्होंने आपको बच्चों को पैदा किया। तो मेरे हिसाब से कि आपको ये चौदह फरवरी का जो दिन है आपको अपने माता पिता के साथ बिताओ।